Hello friends, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैंने एक कहानी ली है जो कि किताब से ली है और छोटी सी कहानी है जो कि मुझे बहुत अच्छी लगी थी, तो मैंने सोचा आपके साथ भी ज़रूर शेयर करूं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, इस कहानी को स्टार्ट करते हैं। शिखा एक चतुर और बुद्धिमान माँ बाप की लाडली बेटी थी। पढ़ने में वह तेज थी। पहली कक्षा से प्रथम आती रही थी। गणित में तो उसके सर्वाधिक अंक आते थे। सातवीं कक्षा में शिखा के अट्ठानवे प्रतिशत अंक थे। आठवीं कक्षा तक आते आते वे सवालों को बहुत जल्दी हल कर लेती थी। स्कूल के सभी अध्यापक उसकी तारीफ करते थे। सब तरह से वे सुनती, शिखा तुम गणित में कितनी होशियार हो। इससे शिखा समझने लगी कि वह गणित में बहुत होशियार है और उसने गणित में ध्यान देना कम कर दिया। जब अर्धवार्षिक परीक्षा आई तो सभी विषयों की शिखा ने बहुत अच्छी तैयारी की, पर गणित को छुआ भी नहीं। जिस दिन गणित की परीक्षा थी, शिखा बहुत आत्मविश्वास के साथ गई। दूसरी सहेलियां डर रही थी, पर शिखा तो निश्चिंत थी, मतलब श्योर थी, कॉन्फिडेंट था उसे कि मैं गणित में तो मेरे मेरे अच्छे अंक आ जाएंगे, कि उसे गणित बहुत अच्छी लगती है और गणित के पेपर में उसे कोई दिक्कत नहीं होगी। जैसे परीक्षा भवन में शिखा को प्रश्न पत्र मिला, उसके पैरों तले जमीन खिसक गई। बीस सवालों में से उसे केवल पांच ही आते थे। शिखा के चेहरे की हवाएं उड़ने लगी और उसकी आंखों में आंसू झलझला उठे। जब टीचर ने कहा, शिखा तुम्हें तो सभी सवाल आते होंगे, तो वह आंसुओं को रोक ना सकी और उसने टीचर को बताया कि उसने गणित की तैयारी नहीं की थी। तब टीचर ने उसे कहा, शिखा एक होशियार लड़की होते हुए भी तुम्हारे अत्यधिक आत्मविश्वास ने तुम्हें मात दे दी। परीक्षा में तैयारी करके आत्मविश्वास रखना तो समझदारी है, पर बिना तैयारी आत्मविश्वास रखना मूर्खता है। शिखा पश्चाताप से भरी हुई थी। जब परिणाम आया तो गणित के कम अंकों के कारण वह प्रथम नहीं आ पाई थी। अब उसने निश्चय कर लिया था कि आगे से वह परीक्षा में सभी विषयों की बराबर तैयारी करेगी। तो फ्रेंड्स, आपको ये कहानी कैसी लगी? तो इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें किसी चीज़ पर घमंड नहीं करना चाहिए या ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना चाहिए किसी चीज़ पर, नहीं तो जैसे इस कहानी में हुआ है वैसे ही हो जाता है रियल में भी। तो आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि क्या आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ है। कमेंट बॉक्स में ये भी बताएं कि ये स्टोरी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you friends.